हेलो, कैसे हो आप लोग? Welcome back to my channel. आज गेहूं के आटे से बहुत ही टेस्टी सा नाश्ता बनाएंगे। नाश्ता बनाने के लिए पहले आटा गूँथ कर तैयार कर लेंगे। एक बड़े बर्तन में दो कप गेहूं का आटा, वन फोर्थ कप सूजी, रवा डालेंगे। आपके पास मोटे वाली सूजी है तो वो भी डाल सकते हैं। स्वाद के अनुसार नमक, चार चम्मच तेल डालेंगे। तेल को डालकर मिक्स कर लेंगे। आप इसे मैदे से भी बना सकते हैं। तेल डालकर इस मोयन को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आप मोयन को इस तरीके से लड्डू बनाकर चेक कर सकते हैं। हल्का सा इसका प्रेस करके चेक करेंगे। हल्का सा ये लड्डू बनने लगा है। थोड़ा थोड़ा पानी डालकर आटा गूँथ कर तैयार कर लेंगे। स्टफिंग के लिए मसाला तैयार करेंगे। एक पैन गर्म कर लेंगे। पैन में एक चम्मच साबुत धनिया, एक चम्मच सौंफ, एक चम्मच जीरा, साबुत जीरा और सौंफ सारे मसाले को साबुत ही डालेंगे। पाँच से छः काली मिर्च डालेंगे। तीखे के अनुसार से लाल मिर्च डालेंगे। तीन छोटी सी लाल मिर्च डाले हैं इसमें। सारे मसाले को भून लेंगे। मीडियम फ्लेम पे ही इसे भूनेंगे। एक से डेढ़ मिनट लगेगा मसाले को भूनने में। ज़्यादा देर इसे ज़्यादा कलर आने तक नहीं भूनना है, हल्का सा कलर आने तक इसे भूनेंगे। मसाला भून गया है, गैस का फ्लेम ऑफ करेंगे। इसे ठंडा होने के लिए रखेंगे। फिर से उसी पैन को गर्म कर लेंगे। इसमें वन फोर्थ कप बेसन डालेंगे। बेसन को डालकर इसे भून लेंगे। तीन से चार मिनट बेसन को भूनेंगे। हल्का सा कलर आने तक भूनने पे हल्का सा खुशबू आने लगेगा इससे। बस इसे इतना ही भूनेंगे। इसे चलाते हुए बेसन को भूनना है। हल्का सा एक कलर चेंज हो गया है बेसन का। दो मिनट भून गया है बेसन। एक से डेढ़ मिनट और भूनेंगे। बहुत ही अच्छा सा खुशबू आ रहा है बेसन से। बस इसे इतना ही भूनेंगे। बेसन को निकाल कर अलग से रख लेंगे। फिर उसी पैन को गर्म करेंगे। एक चम्मच तेल डालेंगे। तेल गर्म होने पे एक चम्मच ग्रेट किया हुआ अदरक डालेंगे। अदरक को हल्का सा भून लेंगे। आप चाहे तो अदरक का पेस्ट भी डाल सकते हैं। अदरक को भून लिए हैं। इसमें भुना हुआ मसाला डालेंगे। जो मसाले को भून कर तैयार किए हैं उसी को ग्राइंडर जार में डालकर दरदरा पीस कर डालेंगे। पाउडर नहीं बनाना है ज़्यादा। सारे मसाले को डालकर मिक्स कर लेंगे, भून लेंगे। कुछ सेकंड के लिए भूनेंगे। भुना हुआ मसाला है, ज़्यादा देर तक इसे नहीं भूनेंगे। मसाला भून गया है, इसमें प्याज डालेंगे। दो मीडियम साइज का प्याज है, इसे बारीक बारीक कट करके डालेंगे। आप चाहे तो इसे चॉपर में भी चॉप कर सकते हैं। इसे हम छोटे छोटे टुकड़े में काट लिए हैं प्याज को। प्याज को डालकर मिक्स कर लेंगे मसाले के साथ में, भून लेंगे। दो से तीन मिनट इसे भूनेंगे। हल्का सा प्याज सॉफ्ट हो गया है, कुछ सेकेंड और भूनेंगे। फिर इसमें हल्दी पाउडर डालेंगे।
आप इसमें हरी मिर्च भी तीखे के लिए डाल सकते हैं। अगर आपको ज़्यादा तीखा पसंद हो तो हरी मिर्च दो काट कर डाल लें। हल्दी पाउडर डालकर इसे मिक्स कर लेंगे। कलर के लिए कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डालेंगे आधी छोटी चम्मच। कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डालकर इसे भून लेंगे। एक मिनट के लिए हल्दी पाउडर और कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर को भून लेंगे। मसाला भून गया है। बाकी का बचा हुआ मसाला डाल लेंगे। स्वाद के अनुसार नमक, आधी छोटी चम्मच आमचूर पाउडर डालेंगे। वन फोर्थ टी स्पून इसमें शक्कर डालेंगे। आप दो से तीन चुटकी डाल सकते हैं इसमें। शक्कर डालकर इसे मिक्स कर लेंगे। सारे मसाले को कुछ सेकंड के लिए भून लेंगे। सारे मसाले को भून लिए हैं, भून गया है मसाला। बेसन डालेंगे। पहले इसमें आधा ही बेसन डाले हैं। बेसन डालकर इसे पहले मिक्स कर लेंगे। वन फोर्थ कप बेसन को भून कर रखे हैं। सारा ही बेसन इसमें लग गया है। बेसन को पहले इसमें मिक्स कर लेंगे, फिर सारा ही बेसन इसमें डालेंगे। बेसन को डालकर एक से दो मिनट और भूनेंगे। बेसन भुना हुआ है, ज़्यादा देर तक नहीं भूनेंगे इसे। बेसन को डालकर इसे मिक्स कर लेंगे और भून लेंगे। एक से डेढ़ मिनट ही भूनेंगे, ज़्यादा ड्राई नहीं करेंगे। आप लास्ट में हरी धनिया की पत्ती, गरम मसाला पाउडर भी डाल सकते हैं। अच्छे से ये मिक्स हो गया है। कुछ सेकेंड और इसे भून लेंगे। इसे टोटल डेढ़ मिनट ही भूने हैं, ज़्यादा ड्राई नहीं करेंगे। गैस का फ्लेम ऑफ़ करेंगे, इसे ठंडा होने के लिए रखेंगे। ठंडा होने पे इसका लड्डू बना लेंगे। ये ज़्यादा ड्राई करेंगे तो इसका लड्डू नहीं बनेगा। इस तरीके से इसे छोटा छोटा लड्डू बनाकर तैयार करेंगे। हल्के हाथ से ही प्रेस करेंगे, इसका लड्डू बनकर तैयार हो जाएगा। इसलिए इसे ज़्यादा ड्राई नहीं किए हैं। स्टफिंग बनकर तैयार हो गया है। आटे को चेक कर लेंगे। पंद्रह मिनट हो गया है रेस्ट पे रखे हुए। आटे को पहले एक बार मिक्स कर लेंगे, मसल लेंगे आटे को। इसके छोटी सी लोई लेंगे, इसके छोटी सी कटोरी बनाकर तैयार करेंगे। किनारे से इसे पतला करेंगे और बीच में मोटा ही रखेंगे। इस तरीके से इसकी कटोरी बनाकर तैयार करेंगे। स्टफिंग डालेंगे, एक स्टफिंग डाल लेंगे इस तरीके से। और इसे ऊपर की ओर एक्स्ट्रा आटा ले जाकर इसे लॉक कर लेंगे इस तरीके से। आप चाहे तो एक्स्ट्रा आटा इसका निकाल भी सकते हैं। इसे हाथों से ही फैलाएँगे, बे चकले बेलन पे इसे नहीं फैलाएँगे। आप चाहे तो फैला सकते हैं चकले बेलन पे। हाथ से ही बहुत ही अच्छा से ये बन जाता है। हाथ से इस तरीके से पहले फैला लेंगे, फिर इसे इस तरीके से प्रेस करते हुए इसे तैयार कर लेंगे। स्टफिंग बहुत ही अच्छे से चारों तरफ़ से फैल जाएगा। इसी तरीके से सारे नाश्ते को बनाकर तैयार कर लेंगे।
आप इसे मैदे से भी बनाकर तैयार कर सकते हैं। इस तरीके से स्टफिंग डालकर और इसे इस तरीके से हाथों से फैलाकर इसे प्रेस करते हुए इसे कचौरी का शेप दे देंगे इस तरीके से। इस तरीके से बनाएँगे तो फटेगा नहीं, स्टफिंग बाहर नहीं आएगा फ्राई करने में। एक साइड तेल गर्म कर लेंगे, हल्का सा ही तेल गर्म करना है, ज़्यादा तेज़ गर्म नहीं करना है। हल्का गर्म हो गया है तेल, इसमें एक एक करके जितना पैन में आएगा उतना डाल लेंगे। एक से डेढ़ मिनट के बाद इसे पलट कर दोनों साइड से क्रिस्पी होने तक इसे सेकेंगे और लो टू मीडियम फ्लेम पे ही इसे फ्राई करेंगे। सारी कचौरी फूली फूली बनेगी इस तरीके से। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करें, कमेंट करें। बहुत ही अच्छा सा कलर आ गया है कचौरी में, बस इसे इतना ही फ्राई करना है। अंदर तक ये अच्छे से सीख गया है, इसे निकाल लेंगे। सारी कचौरी फूली फूली ही बनेगी इस तरीके से। सारे कचौरी को निकाल लेंगे। इसी तरीके से सारे कचौरी को बनाकर तैयार कर लेंगे। Onion kachori बनकर तैयार हो गया है। आप इसे ग्रेवी वाली सब्ज़ी के साथ सर्व कर सकते हैं या इमली और धनिया की चटनी के साथ सर्व कर लें। स्टफिंग चारों तरफ़ से अच्छे से फैल जाता है, फूला फूला बनेगा कचौरी। आप भी इस रेसिपी को ट्राई करें। Thank you, bye.